टी टेन के बाद में अब यहाँ पर अपन बात करने वाले हैं जो आज के दिन ABU DHABI T10 LEAGUE का दूसरा मुकाबला होगा जो खेला जाएगा Morris Valley Samp Army versus the Chennai Braves के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी की पूरी जानकारी इस वीडियो में डिटेल में देने वाला हूं, बस आपको करना कुछ नहीं है, ये जो वीडियो है ना ये आपको लास्ट तक वॉच करना है। सबसे ज़रूरी चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को जो नहीं किया है तो आप कर लो, आप भी वहां पर देखोगे किस प्रकार के हमारे मैचेस अभी जा रहे हैं। तो टेलीग्राम चैनल से आप ज्वाइन होगे तभी आपको पता चलेगा। और इस मैच की भी फाइनल टीम और लास्ट मोमेंट अपडेट जितनी भी रहेंगी सबकी सब आपको टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेंगी। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा कमेंट सेक्शन में भी सबसे पहले कमेंट में आपको टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप इजीली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन हो कर सकते हो। मुकाबला जो है शाम को साढ़े सात बजे स्टार्ट होगा, मैच सेम ग्राउंड पर खेला जाएगा। बैलेंस सरफेस रहता है बैटर्स और बॉलर दोनों के लिए। एवरेज स्कोर सौ से एक सौ बीस बनता है। पांच मुकाबले यहाँ पर हो चुके हैं, तीन जीते हैं बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने, दो में चेज हुआ है। अब देखो जो पांच मुकाबले हुए ना उसमें अगर आप देखो फर्स्ट इनिंग में पंद्रह विकेट फास्ट को, स्पिनर्स को चार विकेट, सेकंड इनिंग में अट्ठारह विकेट फास्ट को, स्पिनर्स को दो विकेट है। तो ओवरऑल अगर आप देखोगे तो फास्ट बॉलर्स को ही ज़्यादा बॉलिंग भी मिल रही है और विकेट भी उनको ही ज़्यादा मिल रहे हैं, क्योंकि स्पिनर अगर मार खाने लगता है ना तो बहुत ज़्यादा रन एक ही ओवर में दे देता है, इसलिए स्पिनर्स को बॉलिंग थोड़ी टीमें कम करवाती हैं। अब देखो पहले बात करेंगे मॉरिस वैली सैम्प आर्मी की टीम की। इनकी टीम पहला मैच हारी है। ओपन करेंगे फैफ डुप्लेसिस और एंड्रीस गोज। देखो फैफ डुप्लेसिस भले ही पहले मैच में फ्लॉप हुए हों लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं और इन्होंने यहाँ पर आठ रन किए थे पहले मैच में। ग्यारह टी टेन में इनके नाम एक सौ उन्नीस रन है। हालांकि टी टेन में ना इनका अब तक का रिकॉर्ड उतना शानदार रहे नहीं है, लेकिन Faf du Plessis as a opener खेल रहे हैं तो आप इनको ड्रॉप तो कर नहीं सकते मेरे हिसाब से। एंड्रीस गोज हैं, चालीस रन किए थे और ये अच्छे हिटर हैं, मैंने आपको पहले मैच में भी बोला था और बंदे ने लगभग तीस चालीस पॉइंट दे दिए थे। मोइन अली ने सैंतीस रन किए थे, बॉलिंग हालांकि इन्होंने नहीं करवाई थी लेकिन ये बॉलिंग भी करवा सकते हैं। और रिसेंट फॉर्म इनका ओडीआई का है, पंद्रह जीरो विकेट, बयालीस जीरो विकेट, चार तीन विकेट, आठ दो विकेट है। इब्राहिम जादरान ने ये एज अ सब्सटीट्यूट प्लेयर आए थे, मतलब इंपैक्ट प्लेयर मैं बोलूँगा इनको, सब्सटीट्यूट तो सही नहीं है कि इंपैक्ट प्लेयर के रूप में आए थे। छः रन इन्होंने किए थे, थोड़ा स्लो खेलते हैं मेरे हिसाब से। करीम जन्नत है, ग्यारह रन एक विकेट था और ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे टी टेन में, क्योंकि नंबर पाँच के करीब आके हिटिंग देंगे, साथ के साथ दो ओवर भी आपको देंगे। सत्ताईस टी टेन में दो सौ अड़सठ, उन्नीस विकेट है। जेसन होल्डर विकेटलेस गए थे पहले मैच में, दो मैच में एक विकेट है। और नजीबुल्लाह जादरान तेरह नोट आउट किया था। अब देखो नजीबुल्लाह जादरान को ना जेसन होल्डर के भी बाद में बैटिंग करने भेजा था। बसील अमी जीरो किया था। कैस अहमद दो विकेट ले गए थे। उन्नीस टी टेन में पंद्रह विकेट है इनके नाम, इकतीस ओवर डाल के। अच्छे बॉलर हैं टी टेन के। पीटर हजोगलू ये भी बहुत अच्छे स्पिनर है, भले ही पहले मैच में विकेटलेस गए हों, दस मैच में सात विकेट इनके भी नाम है। मोहम्मद इरफान को तो बॉलिंग ही नहीं करवाई थी। सलमान इरशाद दो ओवर डाले, विकेटलेस गए थे।
अब देखो मैं अभी के लिए मान के चल रहा हूँ कि अगर इनकी टीम यहाँ पर पहले बॉलिंग कर, यहाँ पर सॉरी बॉलिंग करती है तो मैं इनके फेवर में टीम बनाऊंगा। टीम मेरी क्या रहेगी, फैफ डुप्लेसिस को रखूंगा, एंड्रीस गोज को रखूंगा, मोइन अली को रखूंगा, टॉप थ्री रख रहा हूं मैं। इसके अलावा मैं करीम जन्नत, जेसन होल्डर, नीचे से मैं कैस अहमद और पीटर हजोगलू, मतलब चार इनके मेन बॉलर और इनके मैं टॉप थ्री के बैटर भी यहाँ पर पिक करूंगा, क्योंकि मैं मेरे को लग रहा है कि ये टीम इस बार मुकाबला जीतने वाली है। बाकी बेंच पर जो भी प्लेयर्स हैं इनमें से कोई भी खेलता है तो स्टेट्स मैंने सबके लिखे हुए हैं, आपको शेयर कर दूंगा। इनकी तरफ से पावर प्ले में बॉलिंग करवाते हैं Jason Holder, Peter Hatzoglou, Karim Janat. Death में आते हैं सलमान इरशाद और करीम जन्नत। सामने जो टीम है चेन्नई ब्रेव्स की टीम पहला मैच जीती थी, इनकी तरफ से एकमात्र बंदा है जिसने सबसे अच्छा खेला था जेसन रॉय, 84 not out की बहुत तगड़ी पारी खेली थी और इनका टी टेन में अब तक का रिकॉर्ड बहुत अच्छा ही रहा है। चार मैच में एक सौ तिरसठ चौवन का एवरेज है। कोब हफ्ट हैं, चौदह रन करके आउट हो गए थे, लेकिन इन पे आप रिस्क ले सकते हो। ओपन करने आए थे, एक दो अच्छे शॉट्स भी इन्होंने लगाए थे। जॉर्ज मंसी दो ही रन कर पाए थे, रिसेंट फॉर्म तैंतीस बारह एक सौ बत्तीस बारह बीस है। स्टेफन एस्कनाजी चार ही रन कर पाए थे। दिक्कत क्या है ना, जो मिडिल ऑर्डर में खेलते हैं ना उनको आते ही मारना पड़ता है, इस वजह से क्या होता है वो बहुत सी बार जल्दी आउट हो जाते हैं। अदरवाइज ये प्लेयर बुरा नहीं है। ये चरित असलंका टीम की कप्तानी कर रहे हैं, पहले मैच में तो रन आउट हो गए थे। रिसेंट फॉर्म नो बैटिंग बाईस एक एक सौ आठ आठ है। मोहम्मद नबी तीन not out किया था, बॉलिंग इन्होंने नहीं करवाई थी। सत्ताईस टी टेन में दो सौ सत्तर पंद्रह विकेट है। काई स्मिथ विकेट कीपिंग कर रहे हैं लेकिन नीचे खेल रहे हैं। अयान खान लोकल प्लेयर हैं, एक विकेट इनको मिला था, स्पिनर है ये, इक्कीस मैच में सत्रह विकेट है इनके नाम टी ट्वेंटी के अंदर। ओबेड मकोय विकेटलेस गए थे, लेकिन अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है तो आप ओबेड मकोय को टीम में रख सकते हो, क्योंकि ये एक ओवर कम से कम मेरे हिसाब से डेथ में डालेगा। दस टी टेन में इसके नाम दस विकेट है, उन्नीस ओवर डाल के। सैम कुक ये भी अच्छा बॉलर है टी टेन का, एक विकेट इसको भी मिला था। जुनैद सिद्दीकी को भी एक विकेट मिला था, सोलह मैच में सोलह विकेट है। Imran Tahir as a impact player आए थे और एक विकेट इनको मिला था। क्योंकि मैं अभी मोरवेल सैम्पल आर्मी के फेवर में टीम बना रहा हूँ तो मैं यहाँ से रखूँगा जेसन रॉय, कोबे हफ्ट। कोबे हफ्ट की जगह आप क्या कर सकते हो, स्टेफन एस्कनाजी को भी ट्राई कर सकते हो। नीचे से मैं यहाँ पर टीम में रखने वाला हूँ ओबेड मकोय, सॉरी जुनैद सिद्दीकी और सैम कुक। आप चाहो तो यहाँ से ओबेड मकोय को रख सकते हो, लेकिन बाकी बेंच पर जो भी प्लेयर्स हैं इनमें से कोई भी खेल जाए स्टैट्स आपको मिल जाएंगे। स्टार्टिंग को डालेंगे अयान खान, एस कुक, डेथ में आते हैं ओबेड मकोय। मैंने बोला ना डेथ में ज़रूर आएगा मकोय, एस कुक और जे सिद्दीकी। एनालिसिस वाला जो पार्ट इस मैच का हो चुका है कंप्लीट। चलेंगे डेमो टीम की तरफ, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिए। अभी यहाँ पर मैं चलते हैं डेमो टीम की तरफ। नेक्स्ट स्लाइड में आपको डेमो टीम मिल जाएगा, लेकिन उससे पहले टेलीग्राम चैनल से जुड़ना ज़रूरी है। अगर आप डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम चैनल पे जुड़ना चाहते हो, वीडियो के टाइटल में जाना, मोर पर क्लिक करना, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे, वहां पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। या फिर अगर आप कमेंट सेक्शन में जाओगे ना तो वहां पर जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप इजीली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अभी देखते हैं डेमो। तो भाइयों ये सिर्फ डेमो टीम है। देखो मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि टी टेन में ना मैच आधे से ज़्यादा डिपेंड करता है सेवेंटी टू एट्टी परसेंट टॉस के ऊपर। तो इसीलिए बार बार आपसे बोलता हूं कि भाई टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओ, क्योंकि उसी से आपका फ़ायदा है।
आप ये जो मैं टीम बता रहा हूँ ये सिर्फ डेमो टीम है जिसको आप लगा के कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। बाकी फाइनल टीम, फाइनल अपडेट सब आपको टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेंगी। तो यहाँ से मैंने रखा हुआ है विकेट कीपिंग सेक्शन से ए गोज, बैटिंग सेक्शन से Faf du Plessis, Jason Roy, के हफ्ट और ऑलराउंडर सेक्शन से मोइन अली, जेसन होल्डर, करीम जन्नत और बॉलिंग सेक्शन से पीटर हजोगलू, के अहमद और सैम कुक। कैप्टन मेरे यहाँ पर Jason Roy, vice captain Karim Janat है, लेकिन ये फाइनल टीम तो है नहीं। फाइनल टीम जो भी रहेगी मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। धन्यवाद।